हम सभी जान रहे हैं कि हमारा भारत एक विस्तृत भौगोलिक इकाई है। इसके अंदर विस्तार तो है ही, जितना विस्तार है उतना ही हम देखेंगे कि बहुत सारी विभिन्नताएँ भी हमको देखने को मिलती हैं। और भिन्नताएँ किस चीज़ पर? फिर चाहे वो धर्म के आधार पर हो, स्थलाकृति के आधार पर हो या जलवायु के आधार पर। मतलब हम कह सकते हैं कि हमारा भारत देश जो है वो एक भिन्नताओं का देश है और इसीलिए तो हम कहते हैं कि भारत अनेकता में एकता को प्रदर्शित करता है। आप सभी को पता होगा कि भारत जो है इसमें अलग-अलग स्थलाकृतियाँ जो हैं वो हमको देखने को मिलती हैं। जहाँ उत्तर में चले जाएं, उत्तर से उत्तर पूर्व की ओर हम बढ़ते हैं तो विशाल पर्वत चोटियाँ, ऐसा लगता है मानो कि ये आ, हमारी ढाल के रूप में खड़े हों। और ठीक इसके नीचे चले जाएं तो विशाल मैदान देखने को मिलता है, जहाँ पर कृषि के दृष्टिकोण से वो बहुत ही उपजाऊ है और कृषि चूँकि वहाँ पर बहुत अच्छी होती है इसलिए हमें विशाल जनसंख्या घनत्व भी देखने को मिलता है। जहाँ पर हम पर्वत चोटी, ऊंची पर्वत चोटियों की बात कर रहे हैं तो हिमालय जो है वो एक नवीन पर्वत श्रृंखला है। ठीक वैसे ही आ, हम इसके विपरीत आ जाएं तो सबसे प्राचीन भूखंड भी हमारे भारत देश में है, आपका दक्षिण का प्रायद्वीपीय पठार। हम जब प्रायद्वीपीय पठार की बात करते हैं तो आपको पता होना चाहिए कि ये सबसे प्राचीन भूखंड है। तो हम देख सकते हैं कि जहां नवीनतम जो है स्थलाकृति देखने को मिल रही है, ठीक वैसे ही आपको प्राचीन भूखंड भी भारत के अंदर देखने को मिलता है। फिर तटीय मैदान है, जो हमारा भारत है, यदि हम आप उसको गौर से देखें तो उत्तर की तरफ ये फैला हुआ है और जैसे ही दक्षिण की तरफ हम आगे बढ़ते हैं और दक्षिण की तरफ जो तीन सागरों से ये घिरा हुआ है, जो इसे एक उपमहाद्वीप या प्रायद्वीपीय स्थिति जो है वो प्रदान करते हैं। प्रायद्वीप आपको पता होगा कि जो स्थल भाग तीन ओर से जल से घिरा हो उसे हम प्रायद्वीप की संज्ञा देते हैं। और द्वीप जो चारों ओर से, जो स्थल भाग चारों तरफ से जल से घिरा हो उसे हम द्वीप कहते हैं, आइलैंड कहते हैं। और जो तीन ओर से जल से और एक ओर से स्थल भाग से घिरा हो उसे हम पेनिनसुला या प्रायद्वीप की संज्ञा देते हैं।
तो हम यहाँ मानचित्र में भी देख पा रहे होंगे कि जो भारत है वो उसका दक्षिणतम जो छोर है वो ऐसा लग रहा है मानो समुद्र की ओर हिंद महासागर की तरफ वो अंदर की तरफ घुसा जा रहा है। ये सकरा हो गया है दक्षिण की तरफ और उसे तीन ओर से समुद्र ने घेर रखा है। यदि हम पूर्व में जाएं तो हम देख रहे हैं बंगाल की खाड़ी है, यदि हम पश्चिम में आ जाते हैं तो अरब सागर है और दक्षिण की तरफ हिंद महासागर है। हाँ, इसमें एक ध्यान देने वाली बात यह है कि हिंद महासागर में जितनी लंबी सीमा जो है हमारे देश की बनती है, उतनी लंबी सीमा और किसी देश की नहीं बनती, और इसीलिए तो इस महासागर का नाम हमारे देश पर पड़ा है और इसीलिए हम हिंद महासागर कहते हैं इसे। तो यहाँ पर इसकी स्थिति भी बहुत अच्छी है। हम ये कह सकते हैं कि हिंद महासागर में इसकी पकड़ इसकी विस्तृत सीमा के कारण है। तो ये तो हमने बात कर ली कि ये विविधताओं से भरा हुआ है। कहीं ऊंची ऊंची पर्वत श्रृंखलाएं मिल रही हैं, कहीं पठारी हिस्सी, पठारी हिस्सा मिलता है, कहीं पर विस्तृत मैदान मिलते हैं। और जब हम हमने अभी बात की कि दक्षिणतम छोर की या दक्षिणी सीमा की, तो हमने वहाँ देखा कि तीन ओर से समुद्र से वो घिरा हुआ है और यदि हम किसी भी तट के सहारे चले जाएं तो आपको समुद्रों की ऊंची उठती लहरें जो हैं आप उसका आनंद ले सकते हैं। या हमें ऐसा लगता है कि मानो ये समुद्र की ऊंची ऊंची उठती लहरें जो हैं वो हमारे भारत की तटीय सीमा का आलिंगन करना चाह रही हों। तो इतनी सारी विविधताएं तो स्थलाकृति से ही संबंधित हैं, लेकिन इसके साथ-साथ यदि हम देखें तो जो धर्म है या लोगों की संस्कृतियां, इसमें भी हमें भिन्नता देखने को मिलती है। फिर उत्तर की संस्कृति की बात कर लें या वहाँ रहने वाले लोगों के धर्म के संदर्भ में बात कर लें, और हम दक्षिण में चले जाएं तो उसमें भिन्नता देखने को मिलती है। ठीक ऐसे ही हमें पूर्व और पश्चिम में भी यही बातें मिलती हैं। तो स्थलाकृति, धर्म, लोगों के रहन-सहन और संस्कृति के ही साथ-साथ हम देखेंगे कि भारत की ये जो स्थलाकृति है वो इसकी जलवायु को भी एक विशिष्टता प्रदान करती है। आप कहते ही होंगे कि भारत एक उष्णकटिबंधीय मानसूनी जलवायु वाला क्षेत्र है। तो आपको पता होना चाहिए कि यदि हम जो इसकी दक्षिणतम सीमा है, जो तीनों ओर से समुद्र से घिरी हुई है या हम प्रायद्वीपीय आकृति कह रहे हैं, तो ये आपके भारत को जो है मानसूनी जलवायु की विशिष्टता प्रदान करता है।
कर्क रेखा जो है वो भारत को बीचों बीच से काट रही है, तो जलवायु से संबंधित विशिष्टता तो हमको देखने को मिलती ही है। और हम ये देख रहे हैं कि जो स्थलाकृति है, हमने हिमालय की ऊंची पर्वत श्रृंखलाओं की बात की, या हमने कहा कि एक शीर्ष के रूप में, आधार स्तंभ के रूप में हमारे उत्तर में भारत, हमारे भारत के उत्तर में जो हिमालय पर्वत श्रेणी फैली हुई है, वो हमको उत्तरी क्षेत्र से या उत्तरी ध्रुव से, साइबेरिया से आने वाली जितनी शीत लहरें हैं, बहुत ठंडी शीत लहर, उससे वो हमारी रक्षा करती है। इसीलिए तो हम कह रहे हैं शीर्ष रूप में खड़ा है, हमें आधार प्रदान कर रहा है। और इसके साथ ही इसका एक और विशेष महत्व है, वो ये है कि जो दक्षिण पश्चिम मानसून के माध्यम से हमारे भारत में वर्षा होती है, अगर ये पर्वत श्रृंखलाएं नहीं होती तो यहाँ से समुद्रों से, हिंद महासागर से जो वाष्प भरी हवाएं ऊपर की तरफ उठती हैं और ये हिमालयन अवरोध के कारण यहाँ पर बारिश करती हैं। अगर ये हिमालय पर्वत श्रेणी नहीं होती तो ये पूरी हवाएं जो है, ये आर्द्र और वाष्प भरी जो हवाएं हैं, वो साइबेरिया के उत्तरी क्षेत्र में तिब्बत के पठार की तरफ आ, निकल जाती, क्योंकि अवरोध होता ही नहीं और इसके कारण फिर बारिश नहीं होती। तो जब बारिश नहीं होती तो आप इमेजिन कीजिए कि हमारा पूरा उत्तर भारत जो है वो एक विशाल मरुस्थल के रूप में होता। ना तो आपको यहाँ पर जो हिमालय से निकलने निकलने वाली नदियां हैं उनके द्वारा इस मैदान का निर्माण किया गया है, उत्तर के विशाल मैदान का, तो वो भी हमें वहाँ पर देखने को नहीं मिलता। तो पूरा एक मरुस्थल के रूप में विस्तृत होता और साथ ही हमें इस मैदान की भी स्थिति यहाँ पर देखने को नहीं मिलती। तो हम ये देख रहे हैं कि जो स्थलाकृतियाँ हैं हमारे भारत की या स्थलाकृति से संबंधित जो भिन्नता है वो हमें विशिष्टता तो स्थलाकृति के संदर्भ में प्रदान करती ही है और साथ ही साथ इसके कारण हमारे देश की जलवायु पर भी विशेष प्रभाव पड़ता है और वो हमारे जलवायु को विशेष महत्व प्रदान करती है। हम ये भी जानते हैं कि जो प्राचीन मानव सभ्यताएं हैं उनका विकास भी नदी घाटियों में ही हुआ है और स्पेशली हम बात करें हमारे सिंधु, गंगा, ब्रह्मपुत्र की नदियों की घाटियों में ही जो है वो विशेष रूप से मानव जातियाँ विकसित हुई हैं।
और यदि हम बात करें तो इतिहासविदों का, इतिहासकारों का तो ये भी मानना है कि लगभग 67,000 इयर्स पहले, मतलब सड़सठ हज़ार वर्ष पहले जो है इतिहासकार ये कहते हैं कि अफ्रीका से मनुष्य जो है, अफ्रीकी महाद्वीप से जो मनुष्य थे वो पानी और भोजन की तलाश में पश्चिमी एशिया के रास्ते भारतीय उपमहाद्वीप भारतीय उपमहाद्वीप तक पहुँचे। तो अभी तो हमने कहा भाई कि भारत की जो स्थिति है या उसकी जो स्थलाकृतियाँ हैं, चाहे वो दक्षिण में पूरा महासागरीय स्थिति, तटीय स्थिति, जो महासागर महासागर जो हैं वो अलग-अलग देश से उसे अलग कर रहे हैं, चाहे हम उत्तर में बात करें, उत्तर और उत्तर पूर्व और उत्तर पश्चिम में भी जो ऊंची हिमालय की पर्वत चोटियां हैं, पूरी हिमालयन रेंज जो है वो एक अभेद्य किले की तरफ, एक अभेद्य किले की तरह हमारे भारत देश को सुरक्षित करती है। तो हम ये आ, बोल रहे हैं कि भाई किसी भी स्थिति में भारत की सीमा को लांघा नहीं जा सकता है, तो फिर आ, ये लोग अफ्रीका से लोग जो हैं वो भारत देश कैसे पहुँचे? तो मैं आपको बता दूं कि जहां ऊंची पर्वत श्रेणियां हैं, महासागरीय तट हैं, तो उन्हें आ, उनकी सीमा को पार करने के लिए आ, जो घाटियां और दर्रे भी जो हैं वो वहाँ पर उपस्थित हैं। और इसी इसमें हम बात कर लें कि चाहे दक्षिण की तरफ से हम देखें तो दक्षिण में मकरान तट, उत्तर के दर्रों में जो उत्तर में उपस्थित पर्वतीय दर्रे हैं हिमालय में, वो उन्होंने हेल्प की जो तिब्बत के रास्ते मनुष्य आए, और पूर्व की तरफ स्थित जो दर्रे हैं वो पूर्वी दर्रे जो हैं वो म्यांमार की तरफ से रास्ते खोल देते हैं। तो तटीय क्षेत्र में घाटियों के सहारे या दर, पर्वतीय क्षेत्र में दर्रों के सहारे जो हैं वो रास्ते बन जाते हैं एक तरफ से दूसरी तरफ आने जाने के लिए। तो हम मान सकते हैं कि चाहे वो मकरान तट हो या उत्तर के दर्रे हो या पूर्वी के दर, पूर्व के दर्रे, इन रास्तों के सहारे ही जो है वो पश्चिमी और पूर्वी एशिया से लोग जो हैं वो भारतीय उपमहाद्वीप तक पहुँचे हैं। अब हम ये देखते हैं कि आ, हमारे सांस्कृतिक भिन्नता भी है, अलग-अलग धर्म और संस्कृति को मानने वाले लोग रहते हैं, और जब बाहर से ये सारे लोग भी आए तो इनमें हम कहें कि आपसी मेल-जोल बढ़ा और एक दूसरे की संस्कृतियों को, खान-पान को और रहन-सहन की समझ भी जो है वो इनकी आपस में बढ़ गई।
बच्चों, हमने देखा कि हमारा भारत जो है वो भिन्नताओं में एकता का देश है, अनेकता में एकता का देश है। तो आइए अब हम इसके बारे में पूरी जानकारी ले लें कि ये कहाँ पर फैला है, इसके आसपास इसके पड़ोसी देश कौन से हैं, इसका विस्तार कहाँ पर है, आकार कैसा है। आपको अगर यदि आपका कोई फ्रेंड या आपका कोई संबंधी जो है वो मान लो आपके घर का एड्रेस पूछता है, घर का पता, तो आप कैसे पता बताते हैं कि भाई फला फला जो भी है, कोई ज़िला का, फिर शहर का, शहर में कोई कॉलोनी या मोहल्ला होगा और उसमें भी आप एक लैंडमार्क बताते हैं कि इसके आसपास, इसके राइट में, लेफ़्ट में, या जो भी आप एक लैंडमार्क बताकर अपने घर का एग्जैक्ट एड्रेस बताते हैं। या आप बोलेंगे कि आपका घर का विस्तार कहाँ पर है या कैसा है, तो फिर आप बताएंगे कि मेरे घर के नॉर्थ में ये चीज़ है, साउथ में इनका मकान है, ईस्ट में इनका मकान है और वेस्ट में इनका मकान है। आप जिस तरीके से भी उसे एक्सप्लेन करें और उसके बीचों बीच जो है वो आपका घर फैला हुआ है। तो ठीक ऐसे ही यदि ये तो हो गई आपके घर की बात, जिसे आप आ, किसी ज़िले, शहर और उस शहर में भी कॉलोनी के संदर्भ में बता रहे हैं। लेकिन जिस देश में आप रहते हैं, आपका जिला किसी स्टेट में होगा, किसी राज्य के अंतर्गत आता है और वो राज्य जो है वो किसी देश में आता है और देश एक महाद्वीप के अंतर्गत आता है और वो महाद्वीप आपके पृथ्वी ग्रह पर उपस्थित हैं। उस पृथ्वी ग्रह पर, इस पृथ्वी पर अलग-अलग महाद्वीप हैं। तो इसमें से किस महाद्वीप पर, महाद्वीप में आपके देश की स्थिति है, इस संदर्भ में भी जानना बहुत आवश्यक है। तो आइए हम देखते हैं कि भारत की स्थिति कहाँ पर है। यदि आपसे कोई पूछ ले, आपका टी, आपके टीचर जो है वो आपसे यदि पूछें कि हमारे भारत की स्थिति कहाँ पर है, तो आप क्या आंसर देंगे? आइए इसके संदर्भ में हम जानकारी लें। हमारा भारत जो है वो उत्तर में लद्दाख यूनियन टेरिटरी में पड़ता है, इसकी जो उत्तरी सीमा है, और इसे हम इंदिरा कॉल कहते हैं। उसके बाद दक्षिण में आ जाएं तो दक्षिण में कन्याकुमारी का केप कोमोरिन, पूर्व में आ जाएं तो अरुणाचल प्रदेश में स्थित जो है माउंट किबिथू, और पश्चिम में आ जाते हैं तो पश्चिम की जो सीमा है वो गुहार मोती बनाती है और ये गुजरात के कच्छ के रण में स्थित है। तो चाहे हम बात कर लें इंदिरा कॉल की या आ, केप कोमो कोमोरिन की या हम आ, माउंट किबिथू और गुहार मोती, तो यदि हमसे कोई पूछे तो हम ऐसे तो नहीं बताएंगे ना भाई कि आ, हमारा भारत जो है आ, वो इंदिरा कॉल से लेकर केप केमोरिन तक और माउंट किबिथू से लेकर आपका गुहार मोती तक विस्तृत है। इतना बोलने से काम नहीं चलेगा। इसके लिए हमको एग्जैक्ट जो है इसकी अक्षांशीय और देशांतरीय स्थिति के बारे में चर्चा करनी होगी। तो आइए हम देखते हैं कि अक्षांशीय विस्तार और देशांतरीय विस्तार जो है वो क्या है हमारे भारत का। बच्चों, अगर आ, बच्चों जब हम अक्षांशीय और देशांतरीय स्थिति की विषय में बात करेंगे तो इसके पहले आपको अक्षांश और देशांतरों का ज्ञान होना बहुत आवश्यक है। अक्षांश किसे कहते हैं हम या लैटिट्यूड क्या है? आपके सामने ये नजर आ रहा होगा, ये आपकी पृथ्वी है और इस पृथ्वी को बीचों बीच से ये जैसे ठीक वैसे ही एक सेब को जैसा हम बीच से काट देते हैं, ठीक वैसे ही एक रेखा जो है वो इस पृथ्वी के बीच से गुजर रही है, हाँ, मध्य भाग से, जिसको हम क्या बोलते हैं, इक्वेटर या भूमध्य रेखा। भूमध्य रेखा उस पूरे भूभाग को जो मध्य से गुजर रही है, पूरे भूभाग के जो मध्य से गुजर रही है उसे हम भूमध्य रेखा कहते हैं। अब इस भूमध्य रेखा या इक्वेटर के जब हम उत्तर की तरफ चले जाएं, उत्तर की तरफ या ऊपर की तरफ आगे बढ़ें, तो ये हमारे क्या हो जाते हैं, नदर्न लैटिट्यूड्स या उत्तरी अक्षांश, क्योंकि ये इसके ऊपर या उत्तरी भाग में स्थित हैं। यदि हम नीचे या दक्षिण की तरफ आते हैं तो जितनी भी ऐसी ही रेखाएं खींची गई हैं उन्हें हम दक्षिणी अक्षांश या सदर्न लैटिट्यूड्स कहते हैं। इसमें मैं आपको थोड़ा और क्लियर कर दूं, जब हम लैटिट्यूड या लॉन्गिट्यूड, अक्षांश या देशांतर कह रहे हैं तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है। जो आड़ी लाइनें हैं, लैटिट्यूड, हमको बोलने से ही थोड़ा आभास हो रहा है, लेटी हुई जो आड़ी लाइनें हैं ये लैटिट्यूड्स हैं या अक्षांश रेखाएं हैं, और लॉन्गिट्यूड्स या देशांतर। लॉन्गिट्यूड्स का मतलब होता है लॉन्ग, ये भी हमें बोलने से आभास हो रहा है कि लॉन्ग, लंबी लंबी जो रेखाएं खींची गई हैं ये लॉन्गिट्यूड्स कहलाती हैं या देशांतर रेखाएं हैं। तो जैसे भूमध्य रेखा इसके बीचों बीच से होकर गुजरी है और इसके ऊपर की तरफ हम उत्तरी हिस्सा या हमारी पृथ्वी जो है वो स्फीयर की तरह है, है ना, तो हम इसे उत्तरी हिस्से को क्या कहते हैं, उत्तरी गोलार्ध या नदर्न हेमिस्फीयर, और इसके हम दक्षिणी हिस्से को सदर्न हेमिस्फीयर या दक्षिणी गोलार्ध कहते हैं। तो ये तो अगर हम दिशाओं के संदर्भ में बात कर दिए तो हमने देख लिया कि भाई उत्तरी और दक्षिणी, और ठीक वैसे ही आपको पता होगा कि चार मुख्य दिशाएं होती हैं, उत्तर, दक्षिण, पूर्व और पश्चिम।
तो जब हम इसे लंबे रूप में या बीचों बीच मध्य से हम जो एक इमेजरी लाइन गुजर रही है ज़ीरो डिग्री की, इसको हम देशांतर रेखा कहते हैं, ज़ीरो डिग्री की देशांतर रेखा कहते हैं। और इस ज़ीरो डिग्री की देशांतर रेखा के यदि हम राइट हैंड साइड चले जाएँ तो ये हमारा पूर्वी गोलार्ध या ईस्टर्न हेमिस्फीयर, और यदि हम इसके लेफ्ट हैंड साइड में चले जाएं तो ये हमारा जो है वो पश्चिमी गोलार्ध या वेस्टर्न हेमिस्फीयर हम कहते हैं। तो हमको ये जानना है कि हमारा भारत जो है वो इन दिशाओं में से या गोलार्ध के किस हिस्से में फैला हुआ है। तो इसके लिए आइए हम देखते हैं हमारा भारत देश जो है उसकी अक्षांशीय स्थिति आठ डिग्री चार मिनट से सैंतीस डिग्री छः मिनट उत्तरी अक्षांश और अड़सठ डिग्री सात मिनट से संतानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्वी देशांतर के बीच में फैली है। बच्चों, आपको यहाँ पर विशेष ध्यान रखना है, जब मैं कह रही हूँ आठ डिग्री चार मिनट उत्तरी अक्षांश से लेकर सैंतीस डिग्री छः मिनट उत्तरी अक्षांश तक और ऐसे ही अड़सठ डिग्री सात मिनट पूर्वी देशांतर से संतानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्वी देशांतर के बीच फैली है। अब हमको ये जानना है कि हम क्यों अक्षांशीय और देशांतरी स्थिति को बताएं या इन अक्षांश और देशांतर का क्या महत्व होता है। तो बच्चों, जो अक्षांश रेखाएं होती हैं, इसका ये महत्व है कि ये दिन और रात की अवधि में अंतर को बताती हैं और जो देशांतर रेखाएं हैं इनके विस्तार से हमें समय का ज्ञान होता है। तो आ, हम कैसे कहेंगे दिन और रात की अवधि में क्या अंतर होता है? तो इसको आप ऐसे समझ सकते हैं कि हमें मालूम है कि जो सूर्य की किरणें हैं ये भूमध्य रेखा पर सीधी पड़ती हैं और इसका जो सफ़र है वो उत्तर में साढ़े तेईस डिग्री अक्षांश और दक्षिण में भी साढ़े तेईस डिग्री अक्षांश तक ही होता है। तो यहाँ तक सूर्य की किरणें जो हैं वो लंबवत पड़ती हैं और जैसे ही हम इसके ऊपर चले जाते हैं तो हम देखेंगे कि इसकी किरणें जो हैं वो तिरछी होती जाती हैं। तो आप ये देखते होंगे कि जैसे ही ठंड का मौसम होता है तो हम कहते हैं ना कि अब रातें जो हैं वो लंबी हो गई हैं, और जैसे गर्मी का सीज़न आता है तो हम कहते हैं कि दिन की अवधि जो है वो लंबी हो गई है, दिन बड़े हो गए हैं, रातें छोटी हो गई हैं, और शीतकाल में रातें बड़ी हो गई हैं और दिन जो है वो छोटे हो गए हैं। तो ये किस आधार पे कहते हैं हम?
ये जो सूर्य का प्रकाश मिलने की जो अवधि होती है, सूर्य का प्रकाश हमारे, हम जहाँ पर रह रहे हैं, जिस क्षेत्र में रह रहे हैं, वहाँ पर उस प्रकाश के पड़ने की अवधि के आधार पर हम दिन और रात की अवधि का निर्धारण करते हैं। तो ठीक ऐसे ही आप देख पा रहे होंगे कि जब सूर्य की स्थिति उत्तरायण की होती है, मतलब जब सूर्य उत्तरी गोलार्ध में सीधा चमक रहा होता है, या हम कहें कि साढ़े तेईस अंश उत्तरी अक्षांश, जिसको हम ट्रॉपिक ऑफ कैंसर या कर्क रेखा भी कहते हैं, यहाँ तक पहुँचता है, तो यहाँ पर सूर्य की किरणें सीधी होती हैं और बहुत देर तक सूर्य का प्रकाश इन क्षेत्र को मिल पाता है। और जैसे ही सूर्य की स्थिति दक्षिणायन की होती है, सूर्य जो है वो लंबवत होता है साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश पर, जिसे हम ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन या मकर रेखा भी कहते हैं। तो हम ये देखेंगे कि तब इस स्थिति में दक्षिण में जो है वो सूर्य की किरणें लंबवत होंगी और वहाँ पर सूर्य का प्रकाश अधिक मिलेगा। लेकिन उत्तरी गोलार्ध में हम देखेंगे कि सूर्य की किरणें तिरछी हो गई और वहाँ पर कम प्रकाश मिल रहा है। तो ठीक इसी संदर्भ में हम देखेंगे, आपको डेट्स भी याद होंगे, तिथियां जो हैं 21 जून और 22 दिसंबर, आपने पिछली कक्षा में पढ़ा भी होगा और कुछ आपको रिकॉल भी हो रहा होगा। 21 जून, 22 दिसंबर और 21 मार्च और 23 सितंबर। तो 21 जून क्या होता है? 21 जून हमारे उत्तरी गोलार्ध में जो है बड़ा दिन, सबसे बड़ा दिन होता है और तब रात की अवधि जो है वो क्या होती है? छोटी होती है, कम होती है, क्योंकि तब हमारे उत्तरी गोलार्ध में जो है सूर्य का प्रकाश लंबवत होता है। और 22 दिसंबर की स्थिति हम देखें तो 22 दिसंबर में जो दक्षिणी गोलार्ध में सूर्य लंबवत होता है, क्योंकि सूर्य की स्थिति दक्षिणायन की है, और उस स्थिति में दक्षिणी गोलार्ध में जो है वो सूर्य जो है लंबवत होने के कारण प्रकाश अधिक मिलता है और वहाँ पर दिन की अवधि अधिक होगी और रात की अवधि छोटी होगी। लेकिन ठीक इसके विपरीत हम देखेंगे कि उत्तरी गोलार्ध में जो है वो दिन की अवधि अधिक, दिन की अवधि छोटी होगी और रातें जो हैं वो लंबी हो जाएंगी। तो ये तो हो गई 21 जून और 22 दिसंबर की बात। लेकिन हम, मैंने कहा 21 मार्च और 23 सितंबर, तो ये दो तिथियां वो हैं जबकि सूर्य भूमध्य रेखा पर लंबवत होता है और वहां पर सूर्य की किरणें एकदम लंबवत होने के कारण दिन और रात की अवधि बराबर होती है पूरे गोलार्ध में, क्योंकि वो तो बीचों बीच चमक रही है ना, तो दोनों ही गोलार्धों में हम किसी भी गोलार्ध में चले जाएं तो दिन और रात की अवधि में कोई अंतर नहीं पड़ेगा, दिन और रात की अवधि एकदम बराबर होगी।
तो बच्चों, इसीलिए मैंने बताया कि जब हम अक्षांशीय विस्तार की बात कर रहे हैं तो इसमें दिन की अवधि जो है, दिन और रात की अवधि में जो अंतर है वो जैसे जैसे हम ऊपर की तरफ बढ़ते जाते हैं, ऊपर की ऊपर की तरफ मतलब उत्तरी अक्षांशों की तरफ जैसे जैसे हम बढ़ते जाएंगे तो हम तो हम ये देखेंगे कि दिन और रात की अवधि में जो है वो अंतर कम होता, बढ़ता जाता है। लेकिन हम भूमध्य रेखा के आसपास की स्थिति में हैं तो हम वहाँ पर क्या देखेंगे कि सूर्य की किरणें लंबवत पड़ रही हैं, तो दिन और रात की अवधि में अंतर जो है वो बहुत कम होता है। तो इसी से हमें पता चल रहा है कि हमारे भारत की स्थिति जो उसका दक्षिणतम हिस्सा है वो आपके इक्वेटर के आसपास है, भूमध्य रेखा के पास है, और ऊपर की तरफ ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से भी उत्तर की तरफ उसका विस्तार है, जिसको हम बोल रहे हैं सैंतीस डिग्री छः मिनट तक ये विस्तृत है। तो जैसे जैसे हम इस कन्याकुमारी में केप कोमोरिन से उत्तर की तरफ जम्मू कश्मीर की तरफ जैसे जैसे बढ़ते जाएंगे तो दिन और रात की अवधि जो है वो उसमें अंतर बढ़ता जाता है। अब ये तो हो गई अक्षांशीय स्थिति की बात। अब हम इसी में देख लेते हैं कि देशांतरी विस्तार का क्या अंतर होता है। देशांतरी विस्तार का मतलब आ, हम ये ज्ञात करेंगे कि पहली बात तो कि हमारा भारत जो है वो पूर्वी गोलार्ध में है या पश्चिमी गोलार्ध में है। इसके साथ ही साथ जो है ये आप यहाँ पर इस चित्र के माध्यम से समझ पा रहे होंगे कि पृथ्वी जो है वो 24 घंटे में एक चक्कर पूरा लगाती है और 24 घंटे के एक चक्कर के दौरान ही हम कहते हैं कि दिन और रात होते हैं। मतलब इस 24 घंटे में वो पृथ्वी के जो पूरे 360 डिग्री देशांतर हैं वो पूरा घूमकर एक चक्कर लगाकर फिर से सूर्य के सामने आ जाता है। तो जो हिस्सा सूर्य के सामने होगा वहां पर दिन की अवधि होगी और जो हिस्सा सूर्य के पीछे साइड होगा, पृथ्वी के बैक साइड पे पड़ रहा होगा, वहां पर रात की स्थिति होगी। इसीलिए तो हम कहते हैं आ, कि भाई भारत में जब दिन होता है तो अमेरिका में रात होती है, जब अमेरिका में दिन होता है तो हमारे भारत में रात होती है। वो क्यों? इस ग्लोब में आप देख पा रहे होंगे कि कहाँ पर भारत की स्थिति है और इसके ठीक पीछे हम देख पा रहे हैं कि अमेरिका है। तो जब सूर्य जो है वो भारत पे सीधा पड़ रहा होगा, सूर्य भारत की स्थिति में सीधा चमक रहा होगा, तो अमेरिका जो है वो उसके बैक साइड पे है, पीछे है, तो वहां पर क्या हो जाएगा? अंधेरा हो जाएगा। तो उसको हम क्या कह रहे हैं, सूर्य का प्रकाश नहीं पड़ पा रहा है तो वहां पर रात है। लेकिन फिर से पृथ्वी जो है वो स्थिर तो है नहीं, वो तो अपने अक्ष पर घूमती हुई सूर्य के चारों ओर परिक्रमा कर रही है। तो जब ये घूमती हुई पृथ्वी का जब हिस्सा अमेरिका वाला बैक साइड वाला जो हिस्सा है वो सूर्य के सामने आ जाता है और भारत वाला हिस्सा पीछे चला जाता है, तो भारत के क्षेत्र में सूर्य का प्रकाश नहीं पहुँच पाता, तो हम उसे कहते हैं कि वहाँ पर रात हो गई है। और अमेरिका वाले हिस्से में जब सूर्य का प्रकाश सीधा पड़ रहा है, वहाँ तक सूर्य की किरणें पहुँच पा रही हैं, तो हम उसे कहते हैं कि दिन है। तो ये तो आप समझ ही गए होंगे। समय का जो है वो हमें ज्ञान होता है। अब ये कैसे होता है, इसी को आप इसमें समझ लीजिए कि टाइम डिफरेंस, समय का अंतर आ रहा है बोल रहे हैं ना, तो 360 जो है वो देशांतर रेखाएँ हैं हमारी पृथ्वी पर, और 360 डिग्री देशांतर रेखाओं को जो है वहाँ पर सूर्य के सामने आने में कितने घंटे का समय लगता है? 24 घंटे का, ठीक है। तो 24 घंटे को यदि हम 360 से भाग दे दे देते हैं, भाग दे देते हैं तो उसमें आ रहा है आपका 15। मतलब कि हम ये कहते हैं कि एक घंटे में जो है 15 डिग्री लैटि एक घंटे में 15 डिग्री देशांतर को 15 डिग्री देशांतर जो है वो पार हो जाते हैं, या वो दूरी जो है वो तय कर ली जाती है। अब जब एक घंटे में या हम कहें कि 15 डिग्री देशांतर को पार करने में लगने वाला समय एक घंटे का है, तो एक डिग्री देशांतर को कितने देर में तय किया जाएगा? हम कहते हैं ना भाई कि यहाँ से 10 किलोमीटर की दूरी को जो है मान लो कि दो घंटे में तय किया जा रहा है, तो एक किलोमीटर की दूरी को कितने देर में तय करेंगे? तो 10 भागित दो। ठीक वैसे ही जबकि 360 डिग्री देशांतर को पार करने में लगने वाला समय 24 घंटे का है, या हम कहें कि 15 डिग्री देशांतर को पार करने में लगने वाला समय एक घंटा है, तो एक डिग्री देशांतर को पार करने में कितना समय लगेगा? तो भाई एक घंटे में 60 मिनट होते हैं, तो 60 भागित 15, तो कितना आ गया? 4 मिनट। इसका मतलब हुआ कि एक डिग्री देशांतर को हमको पार करने में 4 मिनट का समय लगता है। तो ठीक इसीलिए जब हम विस्तार देख रहे हैं कि गुजरात से अरुणाचल प्रदेश तक, तो गुजरात की स्थिति जो है वो अड़सठ डिग्री सात मिनट में है और अरुणाचल प्रदेश की जो स्थिति है वो संतानवे डिग्री पच्चीस मिनट पे है, 25 मिनट पूर्वी देशांतर पे। तो हम क्या कह रहे हैं, तो आप देखेंगे कि ये पूरा जो अप्रॉक्स अड़सठ डिग्री सात मिनट से संतानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्वी देशांतर के बीच यदि हम लॉन्गिट्यूड कुल कितनी देशांतर रेखाएँ हो रही हैं, तो हम देख रहे हैं कि अप्रॉक्स 30 डिग्री देशांतर जो है वो हो रही है। 68, 68 के बाद आप 78, 78 के बाद 88 और 88 से 98, तो 97 डिग्री 25 मिनट है। तो अप्रॉक्स हम कह सकते हैं कि 30 डिग्री देशांतर का विस्तार है भारत में। तो यही हम देखते हैं कि इस इस प्रकार से यदि जो हमने ये कैलकुलेशन किया कि हम टाइम डिफरेंस कैसे निकालते हैं, तो हम देखते हैं कि अरुणाचल से गुजरात तक या गुजरात से अरुणाचल के बीच में जो है वो लगभग दो घंटे का अंतर आ जाता है। तो बच्चों, ये लॉन्गिट्यूडनल जो रेंज है या देशांतरी विस्तार है भारत का, तो हम देख रहे हैं कि दो घंटे का अंतर हो जा रहा है। मतलब दो घंटे पहले अरुणाचल में अरुणाचल में पहले सूर्योदय होता है और उसके दो घंटे बाद गुजरात में सूर्योदय होगा, गुजरात के गुहार मोती में, और अरुणाचल के माउंट किबिथू में सबसे पहले सूर्योदय होता है। तो यदि हमें कोई काम करना है, ऑफिशियल कोई वर्क करना है, हम, अब हम कह रहे हैं कि भाई उसके अनुसार चलेंगे तो दो घंटे पहले यदि हम जा रहे हैं तो वो दो घंटे पहले ही वहाँ पर ऑफिस जो है वो बंद हो जाएगा, लेकिन गुजरात का समय तो दो घंटे बाद का चल रहा है। यदि ऐसे ही हम ट्रेन का टाइम टेबल ले लें, यदि इसको मैं इस संदर्भ में बता रही हूँ कि जो विस्तार है हमारे भारत का बयासी डिग्री तीस मिनट जो पूर्वी देशांतर रेखा है वो भारत का मानक समय स्टैंडर्ड टाइम जो है वो निर्धारित किया गया है। अब आ, सिर्फ भारत में ही नहीं, हम हर देश में देखेंगे कि आ, हर देश का एक मानक समय स्टैंडर्ड टाइम होता है। अब इस स्टैंडर्ड टाइम की क्या ज़रूरत है, क्यों मानक समय निर्धारित किया जाता है? क्योंकि अभी हमने देखा ना, जैसे भारत में ही आ, उसके पूर्वी और पश्चिमी हिस्से में दो घंटे के समय का अंतर आ जाता है। तो हमें किसी भी प्रकार के ऑफिशियल वर्क करने के लिए आ, या ट्रेन का जो शेड्यूल है वो तय करने के लिए हमें आवश्यकता है कि हमारे देश की जो जितनी भी मतलब सभी घड़ियां हैं वो एक ही समय को प्रदर्शित करें। अगर वो सब अलग-अलग समय प्रदर्शित करेंगी या अलग-अलग स्थान के सूर्योदय और सूर्यास्त के अनुसार समय का निर्धारण किया जाएगा तो फिर तो गड़बड़ बात हो जाएगी। फिर कैसे ट्रेन का टाइम टेबल या ऑफिशियल वर्क जो है वो एक ही समय पे कैसे किए जाएंगे? तो फिर ज़रूरत इस बात की हुई कि या तो हम पूर्व का ही समय माने या फिर हम पश्चिम का समय माने और या फिर हम बीच का कोई एक समय जो है वो निर्धारित करें।
तो इसी इसमें हमारे भारत में 82 डिग्री 30 मिनट ईस्टर्न जो लॉन्गिट्यूड है, पूर्वी देशांतर जो है जो आपके उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर जगह से होकर गुजरती है, इसे भारत का मानक समय निर्धारित किया गया है। और इसी समय को ही जितने भी जो राज्य हैं, जो भी स्थान हैं, पूरे भारत में इसी समय को जो है वो फॉलो किया जाता है। ठीक वैसे ही देश का जितना विस्तार, अधिक विस्तार होता है तो वहाँ पर अलग-अलग जो है टाइम जोन बनाए जाते हैं, स्टैंडर्ड टाइम निर्धारित किए जाते हैं। तो अभी हमने देखा कि 82 डिग्री 30 मिनट जो है साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा हमारे भारत की मानक समय रेखा या स्टैंडर्ड टाइम निर्धारित किया गया है। तो ठीक है भाई, देशांतर जो है वो टाइम डिफरेंस को शो करता है और इसके बाद जो अक्षांश रेखाएँ हैं वो दिन और रात की अवधि में अंतर को के निर्धारण के लिए हम कहें कि इम्पॉर्टेंट रोल इनका है लैटिट्यूड का और लॉन्गिट्यूड का। अब इसी में हमने अक्षांशीय और देशांतरी विस्तार की बात की तो लगभग जितना अक्षांशीय विस्तार है अप्रॉक्स आपका थर्टी डिग्री ही है, मतलब आठ डिग्री चार मिनट से सैंतीस डिग्री छः मिनट, तो आठ डिग्री के बाद फिर आपका आ जाएगा अट्ठारह डिग्री के बाद अट्ठाईस और अड़तीस, थर्टी एट। तो लगभग हम कह रहे हैं कि तीस डिग्री का जो है वो अक्षांशीय विस्तार हो गया और ठीक उसी प्रकार तीस डिग्री का ही अड़सठ डिग्री सात मिनट से संतानवे डिग्री पच्चीस मिनट, ठीक तीस, लगभग तीस डिग्री का ही जो हम कह रहे हैं पूर्वी देशांतर हो गया। लेकिन इसी हम आ, देशांतर की बात कर रहे हैं कि इतने डिग्री में कितना रेंज है इसका, लेकिन यदि हम देखें इसको किलोमीटर में यदि हम तय करें, किलोमीटर में मतलब यदि हम आ, केप कोमोरिन, दक्षिण में केप कोमोरिन से उत्तर में इंदिरा कॉल तक यदि हम दूरी तय करें, किलोमीटर में उसको मेजरमेंट करें, तो उत्तर से दक्षिण जो इसका विस्तार है वो 3214 किलोमीटर और पूर्व से पश्चिम, पश्चिम में गुहार मोती से पूर्व में माउंट किबिथू तक जो इसका विस्तार है वो 2933 किलोमीटर है। तो बच्चों अभी हमने जो है वो बात कर ली लोकेशन की, जैसे आपके घर का लोकेशन कहाँ है और आप एड्रेस बताते हैं, वैसे ही आप अपने देश का लोकेशन कहाँ देखें कि आ, हम जो इसके अक्षांशीय और देशांतरी विस्तार की हमने बात की तो ये उत्तर से उत्तर और पूर्व से पूर्व की तरफ है, मतलब हमारा जो भारत है वो उत्तरी और पूर्वी गोलार्ध में स्थित है। इसका कोई भी हिस्सा जो है वो दक्षिणी गोलार्ध में या पश्चिमी गोलार्ध में नहीं आता। तो ये हो गई बात आपके आ, क्या बोलते हैं, लोकेशन की, कहाँ पर है। अब इसी इसमें हम देखते हैं कि भाई अक्षांशीय और देशांतरी विस्तार तो हमने समझ लिया और उसके माध्यम से हमने इसका लोकेशन बता दिया, और हमने ये भी देख लिया कि इसका दक्षिणतम जो हिस्सा है वो एकदम दक्षिण में हिंद महासागर, पूर्व में बंगाल की खाड़ी और पश्चिम में हमने देखा कि अरब सागर से इसकी सीमाएँ लगती हैं। लेकिन इसी लोकेशन में देखें कि भाई हमारे और कौन-कौन से पड़ोसी, पड़ोसी देश हैं जिनसे हमारे देश की सीमा लगती है। ठीक उसी प्रकार जैसे आपके घर की सीमा या हम कहें कि घर के अगल-बगल में लेफ्ट एंड राइट में आमने सामने जो है वो और कौन-कौन से लोगों, किन किन लोगों का घर होता है, किसको आप एड्रेस करेंगे। ठीक उसी प्रकार हम देखते हैं कि हमारे भारत के सात पड़ोसी देश हैं जो इसकी भूमि सीमा से लगते हैं या लैंड बाउंड्री को के साथ अपनी सीमा बनाते हैं। तो इसमें हम देखेंगे पश्चिम की तरफ पाकिस्तान है, तो उत्तर में आ गए अफगानिस्तान, फिर नेपाल, चीन, एकदम पूर्वी हिस्से में आ जाएं तो म्यांमार है, फिर बांग्लादेश है, भूटान है। और जब हम जलीय सीमा की बात करते हैं या दो ऐसे पड़ोसी देश जो तटीय सीमा हमारे साथ जिनकी लगती है या जलीय सीमा हम कहें, तो ये आपका जल सीमा में आपके श्रीलंका और मालदीव। अब बांग्लादेश और पाकिस्तान जो हैं वो दो ऐसे देश हैं जिनके साथ हमारी तटीय सीमा भी लगती है। तो बच्चों ये हो गई बात हमारे लोकेशन की। तो मुख्य भूमि की हमने बात की है। इस मुख्य भूमि के साथ साथ हम देखते हैं कि हमारे जो दो हैं, दो आइलैंड भी हैं। पूर्व की तरफ बंगाल की खाड़ी में अंडमान और निकोबार द्वीप समूह, और हम पश्चिम की तरफ आते हैं तो अरब सागर में लक्षद्वीप। ये दो मुख्य भूमि के साथ साथ जो हैं हमारे आइलैंड भी हैं, ये हमारे ही द्वीप हैं। तो ये हो गई बात लोकेशन की। हमने पूरा स्टडी किया कि हमारा भारत कहाँ पर स्थित है, कौन-कौन सी देश जो हैं वो इनके साथ सीमाएं बनाते हैं, लैटिट्यूडनल और लॉन्गिट्यूडनल, अक्षांशीय और देशांतरी स्थिति की हमने बात की। अब इस सब के बाद हम बात करते हैं साइज पर कि भाई आकार कैसा है हमारे देश का, तो और विस्तार कहाँ से कहाँ तक है। तो पूरे भारत का यदि हम क्षेत्रफल देखें, जिसको हम कहेंगे कि भाई यहाँ से यहाँ तक और इतने पूरे क्षेत्रफल का जो क्षेत्र है वो हमारा भारत है, तो आपका भारत का कुल क्षेत्रफल, क्षेत्रफल जो है वो बत्तीस लाख सत्यासी हजार दो सौ तिरसठ किलोमीटर है।
थर्टी टू पॉइंट लगभग नाइन या एट सेवन जो है वो million square million hectare square kilometre हमारा पूरा टोटल एरिया है। अब इसमें भी हम देखें तो जब हम उत्तर से दक्षिण की तरफ जाते हैं तो इसकी लंबाई 3214 किलोमीटर है और जब हम पूर्व से पश्चिम की तरफ जाते हैं तो 2933 किलोमीटर, ये इसका विस्तार है। यदि हम पूरे कुल भूमि सीमा की बात करें, यहाँ पर आपको मार्क किया गया है, आप देख रहे होंगे लैंड बाउंड्री, तो भूमि सीमा मतलब जहाँ पर वो आ, किसी जलीय सीमा को नहीं छूता है, कोई महासागर या सागरी हिस्से से वो आ, को टच नहीं कर रहा है, तो उसको हम बोल रहे हैं भूमि सीमा। तो इसकी कुल जो भूमि सीमा है वो 15,200 किलोमीटर है। और जब हम जलीय सीमा की बात कर रहे हैं, मतलब इसकी जो प्रायद्वीपीय स्थिति है वो वाले सीमा की हम बात करते हैं, तो वह है इकसठ सौ किलोमीटर, सिक्सटी वन हंड्रेड किलोमीटर। और इसमें भी हम जब जलीय सीमा की बात करते हैं तो देखेंगे कि गुजरात की जो सीमा है, तटीय सीमा, वो सबसे लंबी है। और कारण ये है कि गुजरात की सीमा जो है वो बहुत कटी-फटी है, इसलिए इसकी तटीय सीमा सबसे लंबी है। अब जो हम कुल जलीय सीमा की बात कर रहे हैं तो ये इकसठ, इकसठ सौ किलोमीटर हमने देखा। अब इसमें हमने भी बात की थी कि हमारे बंगाल की खाड़ी में अंडमान निकोबार द्वीप समूह और अरब सागर में लक्षद्वीप है, तो ये दोनों आइलैंड भी, द्वीप समूह भी हमारे ही हैं। तो इनकी सीमा को यदि हम मिलाएं, दोनों आइलैंड की सीमा जो है वो 1415 किलोमीटर है, 1415.6 किलोमीटर है। तो आइलैंड की सीमा मतलब द्वीप समूह की जो सीमा है और आपकी तल, जलीय सीमा, ये दोनों को हम मिला देते हैं तो कुल जो है जलीय सीमा की लंबाई हो जाती है आपकी 7516 किलोमीटर। तो ये हो गया हमारा साइज की जलीय सीमा क्या है, स्थलीय सीमा क्या है। अब जो हमने पूरा क्षेत्रफल देखा बत्तीस लाख सत्तासी हजार दो सौ तिरसठ किलोमीटर, तो ये यदि हम पूरे विश्व के क्षेत्रफल को 100% मान ले तो विश्व के क्षेत्रफल का दो दशमलव चार सात प्रतिशत जो है वो हमारे भारत का क्षेत्रफल है। तो ये हो गया साइज। बच्चों, इसी में कुछ जो इम्पोर्टेंट फैक्टर्स हैं जो आपको पता होने चाहिए, इस पर हम बात कर लेते हैं। जैसे कि भारत और श्रीलंका के बीच में, भारत और श्रीलंका के बीच में एक स्ट्रेट है जो ये दोनों देशों को अलग करता है। स्ट्रेट क्या होता है? जल डमरू मध्य, है ना। दो स्थल भागों को अलग करने वाली जलीय सीमा को हम क्या बोलते हैं? स्ट्रेट या जल डमरू मध्य। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि भारत और श्रीलंका के बीच पाक जल डमरू मध्य या पाक स्ट्रेट है जो इन दो इन दोनों देशों को अलग करता है।
इसके बाद हम अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में आ जाएं तो भाई अंडमान और निकोबार द्वीप समूह जो दो द्वीप समूह हैं, जिसमें कि अंडमान जो है वो ऊपर की तरफ है या उत्तर की तरफ है और नीचे वाला द्वीप समूह जो है वो निकोबार है। तो इन दोनों द्वीप समूहों को भी जो अलग करता है वो 10 डिग्री चैनल। इसके बाद हम लक्षद्वीप के ठीक नीचे ही आ जाएं, मालदीव है। मालदीव और लक्षद्वीप ये दोनों जो अलग होते हैं, या हम ऐसे भी कह दें कि भाई भारत और मालदीव को अलग करने वाला, अलग करने वाली जो सीमा है वो 8 डिग्री चैनल है। तो ये कुछ इम्पॉर्टेंट फैक्ट्स। इसके बाद जब हमने जनसंख्या के संदर्भ में बात की थी तो हमने देखा था कि 120 करोड़ विश्व की जनसंख्या है जनगणना 2011 के अनुसार, और पूरे विश्व का लगभग 17.5% जो जनसंख्या है वो हमारे भारत में निवास करती है। अब हम कुछ सीमा रेखाओं के बारे में बात कर लेते हैं कि जो हमारे पड़ोसी देश हैं उनसे जो हमारी सीमा रेखा बनती है। तो भारत और पाकिस्तान, हम सभी को पता है पाकिस्तान के साथ हमारे जो संबंध है उनके बीच में और उनके बीच जो सीमा रेखा बनती है, बाउंड्री जो है वो हमारे लिए कितनी इम्पॉर्टेंट है। तो भारत और पाक के बीच जो सीमा रेखा बनती है उसे हम रेड क्लिफ लाइन कहते हैं, और रेड क्लिफ लाइन को खींचा गया था 15 अगस्त 1947 को सर सीजे क्रिक के अनुसार। जब विभाजन हुआ था तो भाई उन्होंने एक रेखा खींच दी थी कि भाई ये रेखा है, इसके इधर जो है वो भारत है और इस तरफ पाकिस्तान है। तो उन दोनों की सीमा बनाने वाली रेखा को रेड क्लिफ रेखा कहते हैं। फिर ऐसे ही भारत और चीन के बीच रेखा खींची गई है जिसे उस सीमा रेखा का नाम है मैकमोहन रेखा। तो ये कुछ इम्पॉर्टेंट जो है सीमा रेखाएं हो गई। अब इसके बाद हम बात कर लेते हैं कि जो भारत के जितने भी हमने पड़ोसी देशों की बात की है तो कुछ संक्षिप्त जानकारी हम ले लेते हैं जो आपके मानचित्र के हिसाब से बहुत इम्पॉर्टेंट है। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं चीन, है ना। तो चीन के साथ जो है कुल 3488 किलोमीटर की सीमा रेखा बनती है भारत की। और यदि हम देखें कि ये कहाँ कौन-कौन से राज्य जो हैं वो चीन की सीमा को टच करते हैं, छूते हैं, तो उसमें है आपका लद्दाख, जम्मू कश्मीर का लद्दाख जो यूनियन टेरिटरी है, इसके बाद हिमाचल प्रदेश आ जाता है, फिर उत्तराखंड है, फिर सिक्किम है और फिर अरुणाचल प्रदेश। ये जो राज्य हैं वो चीन के साथ सीमाएं बनाती हैं या इन राज्यों की सीमाएं चीन के साथ लगती हैं। फिर देखते हैं हम पाकिस्तान। पाकिस्तान के साथ जो हमारी सीमा बनती है वो कुल 3323 किलोमीटर की सीमा रेखा बनती है। अब देखें कि कौन-कौन से राज्य जो है वो पाकिस्तान की सीमा को छूते हैं।
पहला है गुजरात, राजस्थान, पंजाब और जम्मू कश्मीर। फिर हम आ जाते हैं नेपाल। नेपाल के साथ सत्रह सौ इक्यावन किलोमीटर की कुल सीमा रेखा बनती है। और एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि नेपाल और भारत के बीच जो प्राकृतिक सीमा भी बनाती है काली काली रिवर, काली नदी जो है वो भारत और पाक के बीच, भारत और नेपाल के बीच में एक प्राकृतिक सीमा बनाती है। और कौन-कौन से राज्य जो हैं वो इसके साथ लगते हैं, तो हम देखें उत्तर प्रदेश है, बिहार है, इसके बाद पश्चिम बंगाल, सिक्किम और उत्तराखंड। फिर आ जाते हैं हम अगला म्यांमार। एक हज़ार छह सौ तिरालीस किलोमीटर की आ, कुल लंबी सीमा रेखा बनती है म्यांमार के साथ। कौन-कौन से राज्य इसकी सीमा को छूते हैं, तो पूरे पूर्वोत्तर राज्य। आ जाते हैं हम उत्तर से दक्षिण की तरफ देखें, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड और मणिपुर। मणिपुर के बाद मिजोरम। अब पटकोई हिल्स जो है वो हम कह सकते हैं कि म्यांमार और हमारे भारत के बीच में एक प्राकृतिक सीमा का निर्माण कर रही है। इसके बाद नेक्स्ट है भूटान। इसके साथ कुल 699 किलोमीटर की सीमा रेखा बनती है और सिक्किम, असम, पश्चिम बंगाल और अरुणाचल प्रदेश जो है वो भूटान की सीमा को छूते हैं। फिर है अफगानिस्तान। अफगानिस्तान के साथ सीमा रेखा जो है वो बहुत छोटी है, कुल 106 किलोमीटर की सीमा रेखा बनती है और डूरंड लाइन जो है वो खींची गई है, या हम कहें कि जैसे हमने भारत और पाकिस्तान, भारत और चीन के बीच में सीमा रेखा का देखा, ठीक वैसे ही भारत और अफगानिस्तान के बीच में डूरंड लाइन या डूरंड रेखा खींची गई है। और एंग्लो अफगान युद्ध हुआ था उस समय पे सर डूरंड ने ये रेखा जो है वो खींची थी। इसके बाद हम आ जाते हैं बांग्लादेश पे। तो सबसे लंबी जो सीमा है वो बांग्लादेश के साथ बनती है और वो है चार हज़ार छियानवे किलोमीटर। इसके साथ कौन-कौन से देश की सीमा लगती है, तो पहले कौन-कौन से राज्य की सीमा लगती है? पहला है असम, मेघालय, मिजोरम, त्रिपुरा और पश्चिम बंगाल। इन राज्यों की सीमाएँ जो हैं वो बांग्लादेश के साथ लगती हैं। तो बच्चों, ये हमने बात कर ली कि जो जितने भी हमारे पड़ोसी देश थे, हाँ, उनकी कितनी सीमाएँ हैं और हमारे कौन-कौन से जो राज्य हैं उन सीमाओं के साथ लगते हैं। तो ये पूरा हमने देख लिया साइज एंड लोकेशन और आ, कुछ चर्चा भी कर ली हमने अपने पड़ोसी देश के बारे में। अब हम आ, इसमें कुछ एक इंपॉर्टेंट बात ये है कि दक्षिण एशिया के जो देश हैं वहाँ पर अपनी राजनैतिक, आर्थिक और सांस्कृतिक संबंध को और बेहतर बनाने के दृष्टिकोण से एक एसोसिएशन का गठन किया गया जिसको कहा जाता है सार्क।
सार्क जो है वो South Asian Association of Regional Cooperation इसका गठन किया गया है और भारत भी जो है इसका एक महत्वपूर्ण सदस्य है। और भारत की जो स्थिति है वो एक केंद्रीय स्थिति है, वो इस बात से ही पता चलता है कि अफगानिस्तान और मालदीव के साथ अन्य जो जितने भी अनेक देश हैं उनके साथ हमारे भारत की जो सीमा है वो लगती है। और समय-समय पर ये जो सीमाएँ हैं या देशों, जो देश हैं उनके साथ जो हमारे संबंध हैं वो विवादग्रस्त रहे हैं और कुछ चर्चा में भी रहे हैं और उसका सॉल्यूशन भी निकाला जाता रहा है। जैसे आपका आप, पाकिस्तानी हो गया, अफगानिस्तान, चीन है, इन सब के साथ जो है सीमा थोड़ी विवादग्रस्त जो है वो हमेशा से लगी रहती है। अब हम चर्चा कर लेते हैं भारत के सांस्कृतिक परिदृश्य पर। बच्चों, संस्कृति जो होती है वो किसी भी देश, स्थान या प्रदेश के जो रहन सहन है, वहाँ के सोच विचार, वहाँ का खान पान, वहाँ लोगों का जो पहनावा होता है, वहाँ किए जाने वाले लोगों के जो नृत्य संगीत हैं, उनका धार्मिक विश्वास या वास्तुकला के संदर्भ में बा, बात करें हम या साहित्य, इन सब का एक मिला जुला रूप होता है या हम कहें मिला जुला एक ताना बाना है, है ना। और सभ्यता जो होती है किसी भी स्थान की, वो मनुष्य के जो भौतिक क्षेत्र को, भौतिक क्षेत्र की प्रगति को प्रदर्शित करती है। और जब हम संस्कृति की बात करें तो वो किसी स्थान के लोगों की जो है मानसिक क्षेत्र में प्रगति का सूचक होती है। अब हम देखते हैं कि जो हमारा भारत है वो उत्तर में चाहे हम इंदिरा कॉल या जम्मू कश्मीर से लेकर दक्षिण में कन्याकुमारी तक बात करें और पूर्व में अरुणाचल प्रदेश से लेकर पश्चिम में गुजरात तक की बात करें तो ये पूरा एक अनूठा विविधताओं भरा संस्कृति और सभ्यता का यहाँ पर संगम है। ये सांस्कृतिक जो विविधता हमारे देश में मिल रही है, हम उत्तर से दक्षिण बात करें या पूर्व से पश्चिम बात करें, ये सांस्कृतिक विविधता ही जो है वो हमारे देश देश की विरासत है। हम भारत में देखें तो भारत में कुल 22 भाषाएँ जो हैं जिन्हें कि संवैधानिक दृष्टिकोण से अनुसूचित भाषाओं का दर्जा दिया गया है। और इसके अलावा भी जो बोली जाने वाली भाषाएँ हैं वो लगभग 1600 जो भाषाएँ हैं वो अलग-अलग जो हमारे देश के विभिन्न प्रांत हैं या समुदाय हैं उनके द्वारा ये भाषाएँ बोली जाती हैं। भारत में जो विश्व के सभी धर्मों को या संस्कृतियों को मानने वाले लोग रहते हैं। फिर हम बात कर लें चाहे जैन है, पारसी है, इस्लाम है, ईसाई है, हिंदू हैं, ये सभी धर्म के जो लोग हैं इनको मानने वाले लोग रहते हैं। और इनके अलावा भी कई आदिवासी हम कह सकते हैं कबीले समुदाय के लोग भी यहाँ पर रहते हैं। और अलग-अलग धर्मों को मानने वाले लोग जो हैं वो यहाँ की भारत की जो सांस्कृतिक विविधता है, इनके बीच जो मिलती है, इन धर्मों की जो सांस्कृतिक विविधता है वो भारत को एक सतरंगी रूप प्रदान करती है, ऐसा हम कह सकते हैं। फिर आ, हम देखें कि आदिकाल से लेकर प्राचीन काल से जब मानव समुदाय भारतीय उपमहाद्वीप में पहुंचा और धीरे-धीरे वो पूरे भारत में, पूरे भारतीय उपमहाद्वीप में फैल गया। भारत का जो विस्तृत और ये जो विविध भौगोलिक इसकी जो परिस्थितियां हैं, इसके बाद इस यहाँ जो अलग-अलग प्रकार से हम इतिहास में जाएं, जो ऐतिहासिक घटनाक्रम हुए हैं, तो इसके कारण जो यहाँ का कृषक समूह या कृषक समुदाय था वो मैदानी भागों की तरफ या मैदानी क्षेत्रों की तरफ जैसे-जैसे आगे बढ़ता गया या फैलता गया, तो उसके बाद हम कहें कि जो शिकार और पशुपालन या कृषि पर जो आश्रित ये कृषक समुदाय था, ये मुख्य रूप से हम कृषक जो समुदाय था वो मैदानी भागों में फैल गया, लेकिन जो पशुपालन और शिकार का कार्य करते थे ये मैदानी क्षेत्रों से दूर हटते गए और दुर्गम पहाड़ी वाले क्षेत्रों में बसते गए। तो इन्हीं दुर्गम पहाड़ियों में हम देखें तो बहुत से जो अनुसूचित या हम कहें कि जनजातियां या आदिवासी लोग जो हैं वो अभी भी यहाँ पर निवास करते हैं। और ऐसे ही ऐसी जो जनजातियां हैं वो लगभग 600 जनजातियां भारत में निवास करती हैं, भारत के अलग-अलग क्षेत्रों में। तो इसमें आपके मुख्य रूप से डाफला है, फिर हम बात कर लें भील, गोंड जनजाति, संथाल, नागा, मीजो, ये प्रमुख इस प्रकार की जनजातियां भारत के अलग-अलग हम कहें कि दुर्गम पहाड़ियों में, वनाच्छादित क्षेत्रों में, इन सभी क्षेत्रों में ये अलग-अलग रूप से फैले हुए हैं और इनकी अपनी एक अलग सांस्कृतिक पहचान है, इनकी एक अलग सभ्यता है, इनकी एक अलग परंपरा है जिसका ये पालन करते हैं और हम कहें कि प्रकृति को ये प्रमुख रूप से पूजते हैं। तो हमने देखा कि हमारे भारत के सांस्कृतिक परिदृश्य में बहुत सारी विविधताएं देखने को मिल रही है और हमने देखा कि ये विविधताएं ही हमारे भारत की संस्कृति को एक सतरंगी रूप भी प्रदान कर रही हैं। हर क्षेत्र में हमको अलग-अलग लोग, अलग-अलग धर्म और भाषा के लोग फैले हुए मिलते हैं। हाँ, ज़रूरत इस बात की है कि हम जितने भी धर्म और समुदाय हमारे भारत में मिल रहे हैं उन सब का हम सम्मान करें, उन सब की संस्कृतियों का सम्मान करें, धर्म का सम्मान करें, उनकी परंपराओं का सम्मान करें, जिससे हम आ, हमारे इस भारत की सांस्कृतिक विरासत को हमेशा बरकरार रख पाएंगे और इसे और ज़्यादा जो है वो विकसित कर पाएंगे। तो बच्चों, आज के चैप्टर में आपने देखा कि भारत की पूरी जो अलग-अलग स्थिति है, चाहे हम साइज़ की बात करें या हम लोकेशन की बात करें या फिर हम बात करें सांस्कृतिक परिदृश्य की, इस पूरे संदर्भ में आज हमने भारत को जाना और आपको परीक्षा के दृष्टिकोण से तैयार करना होगा, मानचित्र के हिसाब से तैयार करना होगा। मानचित्र पर आपको ज़्यादा फोकस करना होगा, चाहे वो कोई भी उत्तर पूछे, चाहे आपका पूर्व से पश्चिम विस्तार पूछे, उत्तर से दक्षिण इसका विस्तार पूछे, अक्षांशीय और देशांतरीय विस्तार की बात की जाए, आपको फोकस करना होगा कि अलग-अलग जो देशों के बीच इसकी सीमा रेखाएं बनती हैं, उन सीमा रेखाओं के क्या नाम हैं, भारत के कौन-कौन से पड़ोसी देश हैं, कौन से देश हैं जो तटीय सीमा बनाते हैं, कौन से देश भूमि से संबंधित सीमा बनाते हैं, कौन से राज्य की तटीय सीमा सबसे लंबी है। इस आ, मतलब इस टाइप से आपको पूरा इस चैप्टर को तैयार करना है और इस चैप्टर की हर एक छोटी जो बारीक बातें हैं, हम कहें कि सूक्ष्म जो सभी बातें हैं, उन सभी का मानचित्र के हिसाब से आपको तैयार करना है। मानचित्र को आपको ज़्यादा से ज़्यादा फोकस करना है और मानचित्र पर ही उन सारी चीज़ों को आपको देखते हुए सभी उत्तर तैयार करने हैं।